एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे AS_Coaching_Center में। अगर आपका सब्जेक्ट Home Science है और आप Home Science सब्जेक्ट से किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे जितने भी वीडियो सारे ही आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे, चाहे वो प्रैक्टिस सेट हो, क्लासेज हो या फिर क्विक रिवीजन हो। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक, एक शेयर, एक सब्सक्राइब मुझे मोटिवेट करता है। तो मुझे मोटिवेट करते रहिए ताकि मैं ऐसे ही वीडियो बनाती रहूँ। तो अभी तक हमने लगभग 100 क्वेश्चन कंप्लीट कर रखा था प्रैक्टिस सेट से, और अभी इसके आगे के क्वेश्चन करेंगे। इस प्रैक्टिस सेट में लगभग 150 क्वेश्चन है, आज हम कंप्लीट करेंगे इसे। कल हमने लगभग 105 क्वेश्चन देखे थे। कंटिन्यूसली बने रहने के लिए मैंने यहाँ से क्वेश्चन स्टार्ट किया है 104 से। तो आगे के क्वेश्चन देखते हैं। इनमें से कौन नवजात के लिए वस्त्र खुलने का सर्वोत्तम विकल्प है? क्योंकि हमने ये कल देख रखा है और आंसर भी यहाँ पे दिख रहा है, तो ये हो जाएगा ऑप्शन ए, आगे से खुलना। आगे से खुलने वाले नवजात के लिए सर्वोत्तम विकल्प होता है क्योंकि दिक्कतें नहीं आती हैं। आते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि वस्त्र बनाने के योग्य रेशो, रेशो को तंतु, तंतु भी बोलते हैं, तो रेशो में किस विशेष गुण का होना जरूरी है? तो पर्याप्त दृढ़ता, कड़ापन, लचीला या फिर अधिक मोटाई। तो क्या होगा इसके आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पर्याप्त दृढ़ता। वस्त्र बनाने के योग्य रेशो में विशेष गुण होना चाहिए, वो है पर्याप्त दृढ़ता। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। आते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ऊन के रेशे में इनमें से कौन सा गुण होता है? तो दृढ़ता, सूक्ष्मता, आसान देखरेख या फिर उष्ण प्रदान, उष्णता प्रदान करना। तो ऊन के रेशे में कौन सा गुण होता है, यहाँ पे गुण पूछ रहा है। यहाँ आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उष्णता प्रदान करना। ऑप्शन डी सही हो जाएगा। ऊनी रेशे को हम सर्दी के मौसम में यूज करते हैं, इससे भी हम आंसर इजीली टिक कर सकते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन से वस्त्रों का रखरखाव सहज होता है? तो ऊनी, रेशमी, रेयॉन या फिर सूती। तो कौन से वस्त्रों का रखरखाव सहज होता है? तो यहाँ पे ऑप्शन डी सही हो जाएगा, सूती वस्त्र। सूती, सूती वस्त्र का रखरखाव सहज होता है, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। आते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि वस्त्रों को सबसे पहले परिष्कृत किया जाता है, तो धोकर, उबाल कर, प्रेस करके, सतह पर शेयरिंग और ब्रशिंग विधि करके। तो वस्त्रों को सबसे पहले परिष्कृत कैसे किया जाता है? तो यह आंसर सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सॉरी, यहाँ पे आंसर सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सतह पर शेयरिंग और ब्रशिंग विधि करके। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि एप्लिक का कार्य कपड़ों पर कैसे किया जाता है? तो कपड़े के ऊपर कपड़े से डिजाइन बनाकर, धागों से डिजाइन बनाकर, ए और बी दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। तो एप्लिक का कार्य कपड़ों पर कैसे किया जाता है? तो यहाँ आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कपड़ों के ऊपर कपड़े से डिजाइन बनाकर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि घोलक विधि में कौन से घोलक का प्रयोग किया जाता है? तो स्याही का, नमक, स्याही का, ईथर का, रंग का या फिर नमक का। तो घोलक विधि में कौन से घोलक का प्रयोग किया जाता है? स्याही, ईथर, रंग या फिर नमक। तो घोलक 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 विधि में ईथर का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि साधारणतः किस प्रकार के वस्त्र से घोलक विधि द्वारा धब्बा छुड़ाते हैं? तो नायलॉन, रेयॉन, सूती या फिर ऊनी। तो किस प्रकार के वस्त्रों से, वस्त्र से घोलक विधि द्वारा धब्बा छुड़ाते हैं? तो यहाँ पे आंसर सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ऊनी। ऊनी वस्त्रों पर लगे धब्बों को घोलक विधि के द्वारा छुड़ाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नाटे कद के तथा मोटे व्यक्ति को नहीं पहनना चाहिए। तो किस टाइप के वस्त्र नहीं पहनने चाहिए? तो छोटे प्रिंट वाले वस्त्र, बड़ी प्रिंट वाले वस्त्र, छोटे तथा बड़ी प्रिंट वाले वस्त्र, सादा वस्त्र। तो जो नाटिक है, जो छोटे, जिनकी कद छोटी और ऊपर से मोटे हैं, उन्हें बड़ी प्रिंट वाले वस्त्र नहीं पहनना चाहिए, वरना वो और भी ज़्यादा छोटे और मोटे दिखेंगे। तो ऑप्शन बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक तंतु रेशा है, एक तंतुक रेशा है। आ, अब यहाँ पे एक आपको एक नया वर्ड मिला, इसे ध्यान में रखिएगा। स्टेपल, स्टेपल को तंतुक, तंतुक भी दे सकता है या फिर स्टेपल दे सकता है एग्जाम में। तो रेशा है तो नाइलॉन, रेशम, कपास या फिर पॉलिस्टर स्टेपल दिया तो आप इजीली आंसर टिक कर लेंगे, लेकिन यहाँ पर अगर ये तंतुक दे दिया तो आपको दिक्कत आएगी, तो इसको ध्यान में रखेंगे। तो वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, रेशम। रेशम स्टेपल रेशा है, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बच्चों के वस्त्र किस रंग के होने चाहिए, गहरे, हल्के या फिर ठंडे या फिर इनमें से कोई नहीं। यहाँ बच्चों के रंग पूछ रहा है तो बच्चों के जो वस्त्र हैं उसके रंग कैसे होने चाहिए? तो यहाँ पे हो जाएंगे ऑप्शन नंबर ए, गहरे। गहरे क्यों होने चाहिए? क्योंकि जो बच्चे होते हैं वो कपड़े काफ़ी गंदी करते हैं, ऑयली, तो वो सब ना दिखे, हल्के रंग के होंगे तो जड़ से गंदे दिखेंगे, इसलिए ऑप्शन ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिले सिलाए वस्त्रों की श्रेणियां होती हैं एक, दो, तीन या फिर चार। तो सिले सिलाए वस्त्रों की श्रेणियां कितने प्रकार की होती हैं? एक, दो, तीन या फिर चार। तो वो होती है तीन। सिले सिलाए वस्त्रों की श्रेणियां तीन प्रकार की होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गुणवत्ता का चिन्ह है तो सिलाई, बंधक, अस्तर या फिर सभी। तो गुणवत्ता का चिन्ह क्या है? तो चिन्ह, बंधक, अस्तर, इनमें से सभी। ऑप्शन डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। लो, लो, लोन, लोंडी का अर्थ है, लोंडी का अर्थ क्या है? गंदगी निकालना और उन्हें मुंदा बनाना, कपड़ों को लकड़ी के डंडे से कूट कर धोना, कपड़ों को अलमारी में अच्छी तरह रखना या फिर इनमें से कुछ भी नहीं। तो लॉन्ड्री क्या है? तो यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, गंदगी निकालना और उन्हें गंदगी निकालना और उन्हें साफ बनाना। यहाँ मुंदा पता नहीं क्या लिखा हुआ है, समझ में नहीं आ रहा है। गंदगी निकालना और उन्हें साफ करना लॉन्ड्री का अर्थ होता है। कपड़े को कूट कूट के धोना नहीं होता और अच्छी तरह से अलमारी में रखना भी नहीं होता, इनमें से कोई होगा नहीं। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कपड़े को नए जैसा दिखाने के लिए क्या करना चाहिए? तो उन्हें मशीन से धोना चाहिए, उन्हें परिष्कृत करना चाहिए, उन्हें इस्त्री करना चाहिए या फिर उन्हें कम पहनना चाहिए। तो कपड़ों को नए जैसा दिखाने के लिए क्या करना चाहिए? तो उन्हें मशीन से धोना चाहिए। कपड़ों को अगर नए जैसा दिखाना चाहते हैं तो हम उन्हें मशीन से धोएंगे। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि माड़ किन कपड़ों में लगाया जाता है? सिल्क, सूती, ऊनी या फिर टेरिलॉन। तो माड़ किस टाइप के कपड़ों में लगाया जाता है? माड़ सूती कपड़ों में लगाया जाता है। ऑप्शन बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं।
कीमती वस्त्रों को ड्राई क्लीन कराना चाहिए, साबुन से धोना चाहिए, डिटर्जेंट से धोना चाहिए या फिर स्टार्च लगाना चाहिए। यहाँ पे आंसर सही हो जाएगा, ड्राई क्लीन कराना चाहिए। कीमती वस्त्र नाजुक होते हैं, इसलिए उन्हें ड्राई क्लीन कराना चाहिए। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। सफ़ेद सूती वस्त्र पर लगाई जाती है तो पानी, नील, गंदगी या फिर इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन काफ़ी फनी है। हम सफ़ेद सूती वस्त्र पे गंदगी लगा के उसे गंदा करके फिर धोना तो चाहेंगे नहीं, तो इसलिए ये दो ऑप्शन कट गए। अब रहा बात सफ़ेद सूती वस्त्र पे लगानी चाहिए, पानी हम लगाएँगे क्यों, पानी में तो हम धोते हैं, वहाँ पे हम नील लगाएँगे, ऐसे भी आंसर मिल ही जा रहा है। और कहीं ना कहीं सभी जानते भी हैं कि सफ़ेद सूती वस्त्र पे नील डाले जाते हैं। ऑप्शन बी सही है। आते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि शादी बुनाई है तो कौन सी बुनाई है? सादी बुनाई, रिब बुनाई, शारिन बुनाई, शैटिन बुनाई या फिर ट्रेल बुनाई। सादी बुनाई किसे बोलते हैं? तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा, रिब बुनाई को ही सादी बुनाई कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वानस्पतिक दाग धब्बों को किस माध्यम से हटाया जाता है? बोरेक्स, अमोनिया, सोडा या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जो वानस्पतिक दाग धब्बे होते हैं उन्हें कैसे हटाया जाता है? तो उन्हें ऑप्शन नंबर इन, इन्हें ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी। वानस्पतिक दाग धब्बों को बोरेक्स से भी हटाया जा सकता है, अमोनिया से भी हटाया जा सकता है एवं सोडा से भी हटाया जा सकता है। ऑप्शन डी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि इनमें से कौन सूती वस्त्र की विशेषता है? तो टिकाऊपन, मजबूतीपन, आरामदायक, मुलायम या फिर इनमें से सभी। तो इनमें से कौन से सूती वस्त्र की विशेषता है? तो यहाँ पे आंसर सही हो जाएँगे ऑप्शन नंबर डी, ये सारे ही सूती वस्त्र की विशेषताएँ हैं, टिकाऊपन, मजबूती, आरामदायक एवं मुलायम। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। कौन सी रेखा लंबाई को दर्शाता है? खड़ी रेखा, क्षैतिज रेखा, वक्र रेखा या फिर तिरछी रेखा। तो कौन सी रेखा लंबाई को दर्शाता है? तो जाहिर सी बात है खड़ी रेखा लंबाई को दर्शाएगा। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। खड़ी रेखा लंबाई को प्रदर्शित करता है, इसीलिए तो जब नाटे लोग होते हैं तो हम उन्हें, नाटे और मोटे लोग होते हैं तो हम उन्हें बोलते हैं आप खड़ी लाइन की कपड़े पहनो, इससे आप लंबे दिखोगे, लंबे और पतले दिखोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 126 कि इनमें से कौन एक प्राकृतिक तंतु नहीं है? ऑप्शन में दिया हुआ है नायलॉन, ऊन, सिल्क एवं सूती। तो प्राकृतिक तंतु कौन सा नहीं है? तो यहाँ पे हो जाएँगे option number A nylon. Nylon को हम जादुई रेशा के नाम से भी जानते हैं और ये एक कृत्रिम रेशा है। ऊन ऊन और सिल्क प्राणिज रेशे के अंतर्गत आते हैं और सूती वानस्पतिक रेशे के अंतर्गत आता है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही है, नायलॉन प्राकृतिक तंतु के अंतर्गत नहीं आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा परिधान छोटे एवं मोटे व्यक्ति के लिए उपयुक्त नहीं है? यहाँ पे फिर से वही क्वेश्चन पूछ रहा है जिस क्वेश्चन को हमने पहले सॉल्व कर रखा है। तो यहाँ पे छोटे प्रिंट वाले वस्त्र, बड़ी प्रिंट वाले वस्त्र, छोटे तथा बड़े प्रिंट वाले वस्त्र एवं सफेद वस्त्र। तो कौन से ऐसे परिधान है जो छोटे एवं मोटे लोगों के लिए उपयुक्त नहीं है? तो यहाँ पर हो जाएँगे ऑप्शन नंबर बी, बड़े प्रिंट वाले वस्त्र, क्योंकि बड़े प्रिंट के वस्त्र वो पहनेंगे तो वो तो ऑलरेडी मोटे हैं और मोटे दिखेंगे और उसके बाद छोटे भी दिखेंगे। तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि किसी रेश, किसी रेश, किस रेशे का उपयोग मजबूत रस्सियाँ बनाने के लिए किया जाता है? तो यहाँ पे हो जाएगा कौन सा, सूती, रेशम, रे, रेयॉन या फिर नायलॉन। चूंकि आंसर यहाँ पे दिख रहा है तो आपको टिक करने में दिक्कत नहीं आएगी। तो कौन सा ऐसा रेशा है जो कि मजबूत रस्सियाँ बनाने के लिए, बनाने के लिए किया जाता है प्रयोग? तो वो हो जाएँगे option number D nylon. Nylon रेशे का उपयोग मजबूत रस्सियाँ बनाने के लिए किया जाता है। ऑप्शन डी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सी मतलब कि ठंडा रंग है? तो लाल, बैंगनी, हरा या फिर सफेद। तो यहाँ पे कौन सा रंग हो जाएगा? ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सफेद। यहाँ पे जो भी कलर दिए गए इनमें सबसे ठंडा, तो यहाँ पे सबसे ठंडा सफेद को माना गया है। सबसे ठंडा रंग सफेद है। लाल गर्म रंग के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 130। यहाँ पे पूछ रहा है कि रेडीमेड वस्त्र खरीदने, खरीदते समय किन बातों पर ध्यान देना चाहिए? तो कपड़े की गुणवत्ता, उद्देश्य, प्रयोजन, मूल्य या फिर उपरोक्त सभी। तो चूंकि आंसर दिख रहा है तो यहाँ पे तो सही है उपरोक्त सभी। रेडीमेड वस्त्र खरीदते समय हमें कपड़े की गुणवत्ता पे भी ध्यान देना चाहिए, उसकी उपयोगिता पर भी और उसके मूल्य पे भी ध्यान देना चाहिए। तो ऑप्शन डी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि वस्त्र क्यों आवश्यक है? तो सामाजिक प्राप्त, सामाजिकता, सामाजिक प्राप्ति है के लिए, शरीर को ढकने के लिए या फिर शरीर को गर्म रखने के लिए या फिर इनमें से सभी।
सामाजिक, ये ऑप्शन पहला वाला ऑप्शन को कट कर देते हैं क्योंकि यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है जो कि समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन इसके भाव ये है कि जो समाज के अनुसार शरीर को ढकने के लिए, शरीर को गर्म रखने के लिए या फिर इनमें से सभी, तो वस्त्र हमें इन सभी आ, समाज से रक्षा के लिए, समाज के समाज से रक्षा के लिए यहाँ पे ये होगा, ऐसे ही कुछ होगा, पता नहीं। ये ऑप्शन इसको कट कर देते हैं, बाकी ये दोनों सही है। ऑप्शन डी सही होगा। वस्त्र क्यों आवश्यक है? तो शरीर को ढकने के लिए भी और शरीर को गर्म रखने के लिए भी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 132 कि कीमती वस्त्रों को ड्राई क्लीन कराना चाहिए, साबुन से धोना चाहिए, स्टार्च लगाना चाहिए या फिर डिटर्जेंट से धोना चाहिए। इस क्वेश्चन को हमने देख रखा है, तो यहाँ पे हो जाएगा ड्राई क्लीन कराना चाहिए कीमती वस्त्रों को। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा कारक वस्त्रों के चुनाव को को प्रभावित करता है? तो जलवायु, शारीरिक अवसर या फिर सभी। तो यहाँ पे आंसर डी सही हो जाएगा। कौन से ऐसे कारक है जो कि कपड़े के वस्त्र के चुनाव को प्रभावित करते हैं? तो मौसम प्रभावित करता है। हम गर्मी के दिनों में ठंडी के कपड़े नहीं पहन सकते और ठंडी के दिनों में गर्मी के कपड़े पहन के नहीं रह सकते। ठंडी के दिनों में हमें उलेन की ज़रूरत पड़ती है और गर्मी के दिन में कॉटन की। शारीरिक आकृति के भी अगर पतले लोग मोटे मो ढीले ढाले कपड़े पहनेंगे तो अच्छे नहीं लगेगा और मोटे लोग ज़्यादा टाइट कपड़े पहनेंगे तो अच्छा नहीं लगेगा। और अवसर, शादी ब्याह, पार्टी, फंक्शन, नॉर्मली अगर आप घर में रहते हैं तो तो इस रीजन से कपड़े के चुनाव पे ये प्रभाव डालते हैं। तो ऑप्शन डी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 134 कि निम्न में से किस रेशे को किस रे, किस रेशे सूती वस्त्र का निर्माण होता है? तो पशुओं के बाल से, कीड़े से, पेड़ों से, कपास से। तो निम्न में से किस किससे सूती वस्त्र का निर्माण होता है? तो यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कपास से। आ, कपास के पौधे से हमें सूती रेशे की प्राप्ति होती है। ऑप्शन डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि ऊन के रेशे में होता है तो कार्बन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, इनमें से सभी। तो यहाँ पे सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, नाइट्रोजन। कपा सॉरी ऊन के रेशे में नाइट्रोजन मौजूद होता है। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। नाइट्रोजन, प्रोटीन ये सारे ही ऊन के रेशे में अवेलेबल रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि चाय का धब्बा किस वर्ग में आता है? तो वानस्पतिक, प्राणिज, चिकनाई के धब्बे या फिर खनिज धब्बे। तो जो चाय के धब्बे हैं वो किस वर्ग में आते हैं? तो यहाँ पे हो जाएंगे ऑप्शन नंबर ए, वानस्पतिक धब्बे के अंतर्गत आता है चाय का धब्बा।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि सुजनी सुजनी सुई शिल्प किस राज्य की शिल्प है? तो पंजाब, गुजरात, बिहार या फिर उड़ीसा। तो जो सुजनी है ये बिहार की शिल्प है, हस्तशिल्प है। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि क्षार के संपर्क में आने से ऊनी वस्त्र हो जाते हैं, निखर जाते हैं, नष्ट हो जाते हैं, मजबूत हो जाते हैं या फिर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। तो क्षार के संपर्क में आने से ऊनी वस्त्र नष्ट हो जाते हैं। क्षार के संपर्क में आने से ऊनी वस्त्र नष्ट हो जाते हैं। ऑप्शन बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि कपड़ों का चुनाव करते समय निम्न में से किसका ध्यान रखना चाहिए? तो धोने में सुविधाजनक, रंग का पक्कापन और सोखने की क्षमता है। और नेक्स्ट है कि इनमें से सभी, ऑप्शन डी है इनमें से सभी, तो यहाँ पे ऑप्शन डी सही हो जाएगा, इनमें से सभी। कपड़े का चुनाव करते समय किसका ध्यान रखना चाहिए? तो धोने में सुविधाजनक होना चाहिए, रंग का पक्का होना चाहिए एवं सोखने की क्षमता होनी चाहिए। ऑप्शन डी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि निम्न में से कौन सबसे कोमल तंतु है? तो सिंथेटिक, कृत्रिम, रेशम, सूती या फिर ऊनी। तो यहाँ पे ऑप्शन बी सही हो जाएगा, रेशम। रेशम सबसे कोमल तंतु के अंतर्गत आता है, इसे हम राज, रा, इससे बने वस्त्र को राजसी वस्त्र भी बोलते हैं। ऑप्शन बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि निम्न में से कौन प्राकृतिक तंतु है? तो प्राणिज, वानस्पतिक, खनिज या फिर इनमें से सभी। तो कौन से प्राकृतिक तंतु के अंतर्गत आएँगे? तो ये सारे ही प्राकृतिक तंतु के अंतर्गत आएँगे। ऑप्शन डी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि खनिज धब्बा है तो कैसा धब्बा है? जंग, सब्जी, क्रीम या फिर पेंट। तो सब्जी तो होगा नहीं, क्रीम होगा नहीं, पेंट होगा नहीं, तो जो खनिज है वो जंग है, जंग धब्बा के अंतर्गत आएगा। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चाय के धब्बे किस वर्ग में आते हैं? तो वानस्पतिक धब्बे, प्राणिज धब्बे, वसायुक्त धब्बे या फिर खनिज युक्त धब्बे। तो जो चाय के धब्बे हैं ये ऑप्शन ए वानस्पतिक धब्बे के अंतर्गत आते हैं। ऑप्शन ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन प्राथमिक रंग है? तो लाल, हरा, पीला, लाल, बैंगनी, नीला, लाल, पीला, नीला या फिर बैंगनी, नारंगी एवं लाल। तो प्राथमिक रंग कौन सा है? क्योंकि आप सबको पता है कि ये प्रांग के अनुसार माना जाता है। तो यहाँ ऑप्शन सी सही हो जाएगा, लाल, पीला, नीला ये प्राथमिक रंग के अंतर्गत आते हैं। और बैंगनी सॉरी द्वितीयक रंग के अंतर्गत कौन से आते हैं ये आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि धातु का नल साफ करने हेतु प्रयोग किया जाता है तो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, फिनाइल, लोहे का चूना, लोहे का चूर्ण या फिर नींबू का सिरका। तो जो धातु के नल होते हैं उन्हें साफ करने हेतु ऑप्शन नंबर डी नींबू व सिरका का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन डी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि निम्न में से कौन, निम्न में से कौन प्राथमिक रंग है? लाल, बैंगनी, हरा या फिर सफेद। निम्न में से कौन प्राथमिक रंग है? अभी हमने देखा था, क्या देखा था? लाल, पीला और एक रंग देखा था हमने, लाल, पीला और नीला को देखा था हमने। प्राथमिक रंग में हमने लाल, पीला और नीला को देखा था। यहाँ पे चूंकि लाल है तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन प्राकृतिक तंतु नहीं है? तो रेशम, ऊन, सूत या फिर इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे पूछ रहे प्राकृतिक तंतु कौन सा नहीं है, तो यहाँ ऑप्शन डी सही हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि अभी हमने देखा कि ये सारे ही प्राकृतिक रेशे के अंतर्गत आते हैं। प्राकृतिक में भी ये प्राणिज रेशे के अंतर्गत आता है और ये वानस्पतिक रेशे के अंतर्गत आता है, तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि कॉफ़ी का धब्बा है तो किस प्रकार का धब्बा है? तो प्राणिज धब्बा है, खनिज धब्बा है, चिकनाई युक्त धब्बा है या फिर वानस्पतिक धब्बा है। तो जो कॉफ़ी का धब्बा है ये वानस्पतिक धब्बे के अंतर्गत आता है। ऑप्शन डी सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 149 कि यह एक मानव निर्मित तंतु है जिसे कृत्रिम सिल्क के नाम से भी जाना जाता है। तो रेयॉन, नायलॉन, पॉलिस्टर या फिर जूट। यहाँ पे ऑप्शन ए सही हो जाएगा, रेयॉन। रेयॉन को रेशम को देख के निर्माण करने की कोशिश की गई थी और कोशिश करने में ही रेयॉन का निर्माण हुआ था, इसलिए इसे मानव निर्मित तंतु एवं कृत्रिम सिल्क के नाम से भी हम जानते हैं। ऑप्शन ए सही है, रेयॉन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन वानस्पतिक धब्बा नहीं है? रसदार, कॉफी, फूल, फल। तो वानस्पतिक धब्बे के अंतर्गत नहीं आएगा तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, रसदार सब्जी। हालाँकि आना इसे भी चाहिए, लेकिन ये ऑप्शन के अकॉर्डिंग हमें इसे सेलेक्ट करना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इन निम्न में से कौन कपड़े की धुलाई के अंतर्गत नहीं आता? तो दाग धब्बे छुड़ाना, वस्त्रों की मरम्मत, सुखाना, आयरन करना। तो कौन ऐसा है जो कि कपड़े की धुलाई के अंतर्गत नहीं आता? तो यहाँ हो जाएँगे ऑप्शन नंबर हाँ ऑप्शन नंबर बी, ये धुलाई के अंतर्गत नहीं आता, ये मरम्मत के अंतर्गत आ जाएगा। दाग धब्बे छुड़ाना, सुखाना एवं प्रेस करना, ये कपड़े के धुलाई के अंतर्गत आ जाता है। ऑप्शन बी सही है, ये नहीं आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट एवं आज के ये हमारे लास्ट क्वेश्चन थे, ये क्वेश्चन शायद हमारे छूट गए थे, तो ये लास्ट में आ, है। कौन सी रेखा लंबाई की आभास कराती है? तो खड़ी रेखा, पड़ी रेखा, वक्र रेखा या फिर क्रॉस रेखा। तो हमने देखा था कि जो खड़ी रेखा है ये लंबाई की आभास कराती है, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। तो ये थे आज के लगभग 100 के बाद 150 क्वेश्चन। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक, एक शेयर, एक सब्सक्राइब मुझे मोटिवेट करता है। तो मुझे मोटिवेट करते रहिए ताकि मैं ऐसे ही वीडियो बनाती रहूँ। तो मिलते हैं फिर नए प्रैक्टिस सेट के साथ, तब तक आप इस प्रैक्टिस सेट को सॉल्व कीजिए। आज का हमारा प्रैक्टिस सेट है practice set number 68। Thanks for watching.